सुप्रभात सभी को। तो आज सुबह सुबह ही <laughs> आज तो मेरे चाचा बोल रहे कि चालू हो गया सुबह सुबह ही। तो आज सुबह सुबह ही हमने हमने मतलब कि मैंने बहुत कम, लेकिन भैया ने और बाकी लोगों ने ये जो है बांस काटा है सीढ़ी के लिए, क्योंकि भी हमारे यहाँ पे बांस का ही सीढ़ी बनता है। और ये बांस का खैर पत्ता होता है जो बच गया है, और जो एक्चुअल बांस है यहाँ पर है, देख रहे होंगे आप लोग। तो बांस के लिए माफ़ कीजिएगा, सीढ़ी के लिए हमने बांस काटा है। तो दो बांस का सीढ़ी बनेगा और एक बांस से उसका बत्ती बनेगा जो उसके पायदान का काम करेगा। और चाचा वहाँ बैठे हुए हैं और मुझे चिढ़ा रहे हैं कि बांस मैंने बांस काटा नहीं, फिर भी वीडियो बना रहा हूँ मैं। मैंने बांस काटा नहीं एक्चुअल में मतलब, लेकिन मैंने बांस को उठा के लाया और ये इतना भारी था अकेले इसको उठा करके लाया मैं। तो अभी मिलते हैं आपसे हम जब सीढ़ी बनेगा तब, अगर आज बनता है तो, वरना कुछ और ऐसी घटना होती है जिसको मुझे रिकॉर्ड करना चाहिए, फिर मिलेंगे आपसे हम। तो फिलहाल हम जो हैं वो जा रहे हैं स्टेट बोर्डिंग के पास। स्टेट बोर्डिंग मतलब एक जगह का नाम है हमारे गांव पे जहाँ बहुत सारे खेत होते हैं। तो वहाँ आज जो है वो पुआल नहीं धान बंधाया जा रहा है। तो मैं साड़ी लेकर के जा रहा हूँ धान को बांधने के लिए। जाने का मन नहीं है लेकिन जाना पड़ रहा है, तो जाते हैं और फिर वहाँ पे मिलते हैं आप लोगों से। तो ये जो है ये हमारे गांव का स्कूल है जिसमें मैं तीसरी तक पढ़ा हूँ। खैर ये जो आप लोग सबसे स्टार्टिंग वाला दिख रहे होंगे, कक्षाएं जो देख रही होंगी, देख रहे होंगे आप लोग, वो जब मैं पढ़ाता था तो नहीं बनता था। और ये जो है इसको पुरना पोखर कहते हैं। इसमें देख रहे होंगे आप लोग जो हाल ही में सामा चकवा फंसा हुआ है वो भी दिख रहा है थोड़ा बहुत। और कोई भी मूर्ति का जो विसर्जन होता है इसी में होता है, इसको पुरना पोखर कहते हैं। इसमें सांप और कछुए बहुत ज़्यादा होते हैं। और ये हमारे विद्यालय है। जो रास्ता है ये रास्ता जाता है स्टेट बोर्डिंग के पास, जहाँ पे हमारा खेत है बहुत सारा, और इसके दोनों तरफ जंगल है। हम लोग जब स्कूल में पढ़ते थे तो यहाँ बहुत सारे आम के पेड़ थे, तो पढ़ाई तो होती थी ना ही के बराबर, और हम लोग पढ़ते थे उससे भी ना के बराबर। तो भर दिन यहाँ से आम वगैरह तोड़ा करते थे। यहाँ पे था पहले, अब नहीं है। और बस थोड़ी देर पे आ जाएगा स्टेट बोर्डिंग। यहाँ भी बहुत सारे लोगों के जो खेत खलिहान वो है, बहुत जंगली है ये इलाका।
बांस वगैरह सब है। और वहाँ पे हमारा खेत स्टेट बोर्डिंग है। स्टेट बोर्डिंग मतलब जो जिससे आजू बाजू के जो खेत है वहाँ पानी पड़ता था, पानी जाता था उन खेतों में। लेकिन आज तक मैंने उसको चालू देखा नहीं है कभी भी। जब से मैं पैदा हो हुआ हूँ, मैं बीस साल का हो गया हूँ, तब से मैंने उसको कभी भी चालू होते हुए नहीं देखा है। तो खाली नाम का स्टेट बोर्डिंग है बस। ये खलिहान है दूसरे लोगों का। दिख रहा होगा आप लोग को स्टेट बोर्डिंग, शायद ना भी दिख रहा हो। दिखते हैं, मिलते हैं हम। हम तो इधर से चले जाते हैं क्योंकि उधर दिख रहा होगा धान के बोझे बंधे हुए हैं। मिलते हैं हम आपसे थोड़ी देर में। तो ये जो है ये हमारा खेत है। फिलहाल इसमें जो है धान के जो बंडल है वो रखे हुए हैं। इसका दौनी होगा। दौनी मतलब होता है कि पुआल अलग और धान की जो बालियां है, धान जो है वो अलग। और यहाँ पे साड़ी बिछा कर रखे गए हैं क्योंकि यहीं पे गिरेगा सारा धान इसके लिए। और ये जो है यही स्टेट बोर्डिंग है जो पता नहीं कितने सालों से कार्य नहीं कर रहा है। सिर्फ नाम का बंदा बना हुआ है इतना बड़ा और कुछ काम करता है नहीं ये। और आजू बाजू बहुत सारे लोगों के जो खेत खलिहान हैं, दिख रहा होगा आप लोगों को दूर दूर तक। मैं धीरे धीरे कैमरा को करता हूँ। देख रहे हो दूर दूर तक कोई घरों घर का नाम नामो निशान नहीं है, क्योंकि यहाँ पे सभी लोगों का जो है वो खेत खलिहान ही है, घर बार किसी का नहीं है। वो जो स्कूल था वही लास्ट घर है और उससे पहले बाकी कुछ नहीं है। जो हमारा काम है वो ये है कि उस खेत में, जिस खेत में आपको मेरे पप्पा दिख रहे होंगे, उस खेत से धान के गट्ठर को, बंडल को उठा करके इस खेत में रखना है, क्योंकि उस खेत में दौनी होगा। अब दौनी क्या होता है मैंने समझा दिया है आप लोगों को। और उस खेत से सटा हुआ ही श्मशान भूमि भी आप लोग को दिख रहा होगा, जो बड़ा सा पीपल का पेड़ है वो श्मशान भूमि में ही है, तो एकदम सटा हुआ ही है। और हम इधर से उतरेंगे और उधर जाएंगे। पुआल पुआल हुआ पड़ा है। और ये हमारा खेत है जिसमें से अब सिर्फ दो ही रह गया है, तो उसको उठा करके लेके जाना है। और इस खेत से सटा हुआ ही जो है वो श्मशान का सारा जगह है ये सब। तो भी आपको दिख रहा होगा जगह, इसके अलावा आरी के बाद वो सब श्मशान का जगह है। तो हम ये अभी उठा के लेके जाते हैं। तो अब मुझे जो काम दिया गया है वो है ऐसे ऐसे जो शीश हैं जो गिर चुके हैं उनको खेत में से चुनना, क्योंकि इनमें भी धान होता है, तो इनको चुन करके लेकर के जाना। हम लोग ने मराठी में पढ़ा था कहानी, मर-, जिसमें आठवीं में था शायद, जिसमें वो लोग ऐसे खेत से शीश को चुनते थे और फिर इससे उनका गुजारा चलता था। तो अभी मैं फ़िलहाल वही कर रहा हूँ। मिलते हैं आपसे थोड़ी देर में। मैं मेरा जो दिमाग है वो हो रहा है ख़राब, क्योंकि पाँच छः बोझा उठा करके मैंने रखा है इतना दूर दूर तक, और बहुत भारी भारी बोझा है, बहुत ज़्यादा भारी है।
मेरा सर लग नहीं रहा है कि मेरे पास है। अब पूरे देह भी झुझुरा गया है, मुझे खून खून हो गया है, फिर भी उठाना है। और देख रहे हो ये मेरे हिस्से का ही पड़ा हुआ है, इधर पे हिस्सा बंधा हुआ है कि ये इतना उठाएगा इतना उठाएगा। ये लोग नहीं सोच रहे कि मैं इतना छोटा सा बच्चा हूँ, क्या उठा पाऊँगा, कितना उठा पाऊँगा मैं। फिर भी पाँच छः उठा करके मैंने रखा है, पाँच छः, सोच रहे हो आप लोग, इतना भारी, पचास पचास किलो किलो साठ साठ किलो होगा एक में, इतना भारी भारी उठा के रखना पड़ रहा है मुझे। मिलते हैं आप लोगों से अगर मेरी गर्दन ठीक रही तो। शुभ संध्या काल सभी को। तो आज का जो दिन था बहुत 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 ज़्यादा हेक्टिक था। आज जो धान की बोझा थे वो तो मैंने उठाया ही, लेकिन इसी के साथ उसका दौनी हुआ। दौनी मतलब जैसे बताया था मैंने क्या होता है, मुझे लगा था कल होगा दौनी, लेकिन आज ही दौनी हो गया। और फिर सब उठा उठा के घर पे लाना पड़ा मुझे साइकिल से ही, लेकिन बहुत मेहनत लगा। मेरा जो गर्दन है, मेरा हाथ पैर जो है वो काम करना बंद कर चुका है, बहुत ही ज़्यादा दुख रहा है। दौनी का मैंने सोचा था कि जो दौनी कैसे होता है उसका वीडियो बनाऊंगा, लेकिन बना नहीं पाया क्योंकि मैं वो बिजी था कुछ और करने में। सब धान को उठा उठा के फिर से बोरी में डालने के लिए, बोरा में डालने के डालने के लिए बिजी था मैं। फ़िलहाल मेरे पीछे घूर जल रहा है फिर से मच्छरों के कारण। और आज सुमन का बर्थडे भी है, तो देखते हैं बर्थडे का सेलिब्रेशन कुछ होता है कि नहीं होता। खीर पूरी तो बन रहा है, इतना कंफर्म है, मिठाई भी आया है, लेकिन केक वगैरह कटता है कि नहीं कटता है, शायद ना ही कटे क्योंकि हमारा गांव नितांत गांव है तो इसमें कुछ नहीं मिलता है। तो <laughs> देखते हैं क्या होता है। और आगे अगर सुमन का केक कटा तो वीडियो बनेगा, वरना वीडियो नहीं बनेगा क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा थक गया हूँ, जाके मैं सोने वाला हूँ आराम से।